परिचाए उपस्थित वायू को गर्म करने के लिए गैसिय इंधन का उपियोग किया है, जिससे खुबारा जमीन से उपर उठकर हवा में आ किया है। ठीक है पिता जी, मैं तुम्हें एक और बात बताना चाहूंगा, कि गैसी अवस्था की निश्चित आकरिती नहीं होती। इस पार्ट में हम द्रव की गैसिय वा द्रव अवस्थाओं के बारे में सीखेंगे, उत्तेश्ये। इस पार्ट के अंत में आप निम्निक करने में सक्षम हो जाएंगे। अंतरा अनुक वलों की व्याख्या करना, ठोस, द्रव तथा गैसी अवस्था के मथ्थे अंतरिस्पश्चि करना, गैसों का नियम बताना, आदर्श गैस का समी करन बताना, डॉल्टन का आशिक दाप का नियम बताना गैस के अनु गतिक सिध्धांद का वणन करना आदर्श कैसों तथा वास्तविक गैसों के बीच अंतर करना द्रवों के वाश्प दाप पर चरचा करना और प्रिष्ट तनाव तथा श्यानता का वणन करना अन्तरा अनुक बल अनुओं के बीच आकर्शन के वे बल जो अनुओं को एक साथ रखते हैं वे अन्तरा अनुक बल कहलाते हैं अनुओं के बीच आकर्शन बल के कारण उर्जा आन्विक अन्योन निक्रिया उर्जा कहलाती है आणविक अन्योनिक क्रियाओं के कारण अंत्रा अनुक आकरशन वा प्रतिकरशन बल उत्पन होते हैं आकरशी अंत्रा अनुक बल वांडेर वाल्स बल भी कहलाते हैं प्राकीरण बल अत्वा लंडन बल इलेक्ट्रोन परमाणों पर अधिकांश समय सम्मित रूप से वित्रित रहता है, लेकिन किसी क्षण में नाभिक के परितह इलेक्ट्रोनों के वित्रण में कुछ असम्मिती भी हो सकती है, जिससे एक विद्धुत दुईध्रव उत्पन होता है। जिससे वो भी दुईध्रुव हो जाता है। ये दो दुईध्रुव आकर्शित होते हैं और इनके बीच आकर्शन का ये बल टाकिनन बल अत्वा लंडन बल कहलाता है। ये आध्रुव ये अनों में तथा नौबल गैसों में भी होता है। उधारन के लिए पर्मानू का सम्मित वित्रण है और अन्य का असम्मितिय वित्रण है तथा असम्मितिक वित्रण वाला पर्मानू अन्य पर्मानू के इलेक्ट्रोन वित्रण को विरूपित कर देता है। जिससे आकर्शन बल उत्पन होता है। दुई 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 प्रदशित किये जाते हैं। एक अरगन अणों में इलेक्ट्रोन अबर को विरूपित करके एक दुईध्रूफ प्रेरित कर सकता है। आयन या स्थाई दुईध्रूफ तथा प्रेरित उश्मिय उर्जा वह उर्जा जो अणों को परस पर दूर करती है। उश्मिय उर्जा कहलाती है। इसे द्रफिद्वरा इसके तापमान के कारण अवधारित उर्जा की रूप में परिभाशित किया जाता है और ये अणों की उश्मिय गती या अणों के संचलन की माप भी है अंतरा आणविक पल बनाम उश्मिय अन्योन निक्रियाएं द्रविकी तीनों अवस्थाएं वास्तों में आणविक अन्योन निक्रिया उर्जा तथा उश्मिय उर्जा के बीच स्पर्धा का परिणाम है ठोसू में आणविक अन्योन निक्रियाएं अत्यांत्य प्रबल होती हैं तथा अणों में उश्मिय उर्जा कम होती है द्रवों में आकर्शन बलों तथा उश्मिय उर्जा के बीच एक सूक्षम संतुलन निर्मित रहता है तापमान में बढ़ोत्री उश्मिय उर्जा को और बढ़ा देती है और अंतता एक ऐसी इस्थिती प्राप्त होती है जहां अडूं विलक हो जाते हैं और लगभग सौतंत्र निगायों की तरहा पहवाहर करते हैं ये अवस्था गैसी अवस्था कहलाती है मुलियांकन आगे बढ़ने से पहले आईए देखें कि आपने कितना सीखा सही विकल्प को उठा कर उसके संगतिस्थान पर रखें गैसी ये अवस्था द्रवे की वो अवस्था जिसमें द्रवे के कडों के बीच आकर्शन के आणविक बल निवनतम होते हैं गैसी अवस्था कहलाती है गैसें उस पात्र को पूरी तरह से भर देती हैं जिसमें उन्हें रखा जाता है गैसों की विशेष्टाएं गैसों या उनके मिश्रणों का संगठन समांगी होता है नगर्णें अंत्रा अनुक बलों के कारण गैसों का घनत्व अत्यंत कम होता है गैसें दाब लगाती हैं गैसों का ठोसों या द्रवों की तरह निश्चित आकरिती और आयतन नहीं होते गैसों की उश्मिय उर्जा आण्विक आकर्शन से काफी अधिक होदी है गैसों का नियम बॉयल का नियम यानि दाब आयतन संबंध किसी गैस के दिये गए द्रमेमान का आयतन नियतांक तापमान पर इसके दाब के विद क्रमानुपाती होता है नियम की गणितिये व्याख्या आयतन नियतांक तापमान एवं द्रमेमान पर दाब के विद क्रमानुपाती होता है वी बराबर के गुणे एक बटे पी जहांके आनुपातिकता नियतांक है पी वी बराबर के बराबर नियतांक माना कि T ताप पान पर P1 दाव वाली गैस के एक दिये गए द्रविमान का आयतन V1 है अब यदि समान ताप पान पर दाव को परिवर्तित करके P2 कर दिया जाता है तो आयतन परिवर्तित होकर V2 हो जाता है चारों चरू P1 V1 P2 और V2 के बीच मातरात्मक संबंद निम्नानुसार व्यक्त है P1 V1 बराबर P2 V2 नियतांग ताप मान एवं द्रविमान पर बॉयल के नियम का ग्राफिय निरूपन ये V बनाम P का एक विशिष्ट ताप मान पर अंकन प्रदरशित करता है ये दर्शाता है कि P के बढ़ने के साथ V खड़ता है ये एक विशिष्ट ताप मान पर P V बनाम P का अंकन प्रदरशित करता है ये इंकित करता है कि P में नियमित बढ़ोत्री के बावजूद P V का मान नियतांग रहता है एक विशिष्ट तापमान पर P के सापेक्ष P V के अंकन से प्राप्त वक्र, सम्तापी वक्र कहलाता है उच्चतर वक्र, उच्चतर तापमान के संगत होता है ये एक बटे V के सापेक्ष P का विचलन दर्शाता है सीधी रेखा इंगित करती है कि P में बढ़ोत्री होने के साथ एक बटे V में नियमित बढ़ोत्री होती है चाज का नियम ताप मान आयतन संबन कथन ताप की प्रतेक डिग्री में व्रिधी या कमी से गैस की निश्चित मातरा के आयतन में उसके 0 डिग्री सेलसियस ताप के आयतन से एक बटे 273.15 की व्रिधी या कमी होती है यदि V 0 डिग्री सेलसियस ताप मान पर गैस की निश्चित मातरा का आयतन है तो V 1 एक डिग्री सेलसियस पर गैस का आयतन बराबर V 0 गुणे 1 धन 1 बटे 273.15 V T ती डिग्री सेलसियस पर गैस का आयतन बराबर V 0 गुणे 1 धन ती बटे 273.15 निवनितम संभव ताप जिस पर सभी गैसों का आयतन शूने माना जाता है परम शूने कहलाता है शूने के इस विकल्प पर आधारित ताप मापकरम परम ताप मापकरम कहलाता है ये मापकरम केल्विन ताप मापकरम भी कहलाता है चार्ल्स का नियम ये भी बताता है कि नियतांक दाप पर किसी गैस की निश्चित मात्रा का आयतन केल्विन मापकरम पर ताप मान के अनुक्रम अनुपाती होता है आयतन नियतांक दाब तथा द्रविमान पर तापमान के अनुक्रम अनुपाती होता है V बराबर K1 T जहां K1 समानुपातिकता नियतांक है माना की V1 T1 तापमान तथा P दाप पर किसी गैस की निश्चित मातरा का आयतन है यदि आपको नियतांक रखते हुए तापमान परिवर्तित करके T2 किया जाता है तो आयतन परिवर्तित होकर V2 हो जाता है चारों चरों V1 T1 V2 और T2 के बीच संबंध निमना नुसार व्यक्त है V1 पटे T1 बराबर V2 पटे T2 नियतांक दाप तथा द्रविमान पर चार्ल्स के नियम का ग्राफिय निरूपण आयतन तथा तापमान की प्रत्येक रेखा संबदाप कहलाती है गैल उसेक नियम दाप ताप संबंध ये नियम बताता है कि इस थिरायतन पर किसी निश्चित मात्रा वाली गैस का दाप केलविन तापमान के अनुक्रम अनुपाती होता है गणितीय रूप से दाप नियतांक आयतन तथा द्रविमान पर तापमान के अनुक्रम अनुपाती होता है P बटे T पराबर के तो नियतांक माना की T1 तापमान पर तथा V द्रविमान वाली निश्चित मात्रा वाली गैस का आयतन P1 है अब यदि उसी आयतन पर तापमान परिवर्थित करके T2 किया जाता है तो संगत ताब P2 हो जाता है तब नियम के अनुसार P1 बटे T1 बराबर P2 बटे T2 आयतन एवं द्रविमान नियतांक रखते हुए गेल उसे के नियम का ग्राफिये निरूपान इस ग्राफ की प्रत्यकरेखा समायतनी कहलाती है आवो ग्रादो नियम आयतन मात्रा संबंध इस नियम के अनुसार तापमान तथादाप की समान दशाओं में समान आयतन वाली गैसों में समान संख्या में अणों होते हैं गणितिये रूप से आयतन गैसों के अणों की संख्या के अनुक्रम अनुपाती होता है वी बराबर के तीन एन जहां के तीन अनुपातिकता नेतांख है एक मॉल गैस में अणों की संख्या 6.002-3 गुने 10 की घा 23 होती है और ये आवो गातरो इस्थिरांग कहलाती है गैसों की संख्या निम्न रूप में ग्यात की जा सकती है N बराबर है M बटे कैपिटल M के जहां M बराबर अनुवेशनाधीन गैस का द्रविमान तथा कैपिटल M बराबर मोलर द्रविमान आदर्श गैस समीकरण गैस के निमों का पूर्दिया पालन करने वाली गैस आदर्श गैस कहलाती है बॉयल के निम, चाज के निम तथा आवो गातरो के निम के संयों जन से आदर्श गैस समीकरण का विकास हुआ ये निम्न प्रकार व्यक्ति किया जाता है पी वी बराबर एन आर टी जहां आर आनुपातिकता नियतांक है जो गैस की मातरा तथा गैस की प्रकृति से सौतंत्र है एवं सारुथ्रिक गैस नियतांक कहलाता है इसका मान 8.31 जूल प्रती केल्विन प्रती मोल होता है पी गैस की निश्चित मातरा का दाप है वी गैस की निश्चित मातरा का आइदन है टी गैस की निश्चित मातरा का ताप मान है एन गैस के मोलों की संख्या है यदि निशित मात्रा में गैस के तापमान आइदन तथा दाप T1 V1 और P1 से बदल कर T2 V2 और P2 कर दिये जाएं तो हम लिख सकते हैं कि P1 V1 बटे T1 बराबर P2 V2 बटे T2 ये समीकरन संयुक्त गैसनियम कहलाता है मानक तापमान तथा दाप STP गैसों के लिए मानक तापमान 0 degree Celsius 273.15 Kelvin तथा मानक ताप एक बार या 10 की घात 5 पासकल के रूप में लिया जाता है STP में किसी आदर्श गैस या आदर्श गैसों के संयोजन का मूलर आयतन 22.71098 लीटर प्रतिमोल होता है तापमापन का एक अन्यमात रख है एक टौर पराबर 133.322 पासकल उधारन नाइटोजन गैस का एक नमूना STP पर 320 खन सेंटिमीटर आयतन घेरता है 66 degree Celsius तथा 84,000 पासकल दाप पर इसका आयतन आंकडित करें हल दिया है P1 बराबर 10 की घात 5 पासकल P2 बराबर 84,000 पासकल V1 बराबर 320 खन सेंटिमीटर T1 बराबर 273.15 केल्विन T2 बराबर 66 degree Celsius बराबर 66 धन 273.15 केल्विन बराबर 349.15 केल्विन हमें ग्याद करना है V2 अताह गैस समी करन के अनुसार P1 V1 बटे T1 बराबर P2 V2 बटे T2 बराबर 10 की घात 5 गुणे 320 गुणे 349 तशमलव 25 बटे 273.15 गुणे 84,000 बराबर 473.00 गन सेंटिमीटर गैस ये पदार्थ का घनत्व एवं मोलर द्रविमान गैस का मोलर द्रविमान निम्न सूत्र द्वारा ग्याद किया जा सकता है M बराबर D गुणे R गुणे T बटे P, जहां D बराबर M बटे V गैस का घनत्व है, M गैस का द्रवेमान है, V गैस का आहतन है, R सार्वत्रिक गैस नियतांक है, T गैस का तापमान है, P गैस का दाप है, डाल्टन का आंशिक दाप का नियम, नियतांक तापमान पर एक निश्चित आयतन में सीमित दू या अधिक अन्योन निक्रिया से विहीन गैसों के मिश्रण द्वारा लगाया जाने वाला दाप, समान आयतन में प्रतिक गैस द्वारा अकेले लगाये जाने वाले दावों के योग के बराबर होता है। गैसों का प्रथक प्रथक दाप आंशिक दाप कहलाता है। जमा इत्यादी, टीवी नियतांग है। माना की हमारे पास तीन पात्र हैं, जिन में से प्रतेक की धारिता एक लेटर है। एक में नाइट्रोजन के X मोल हैं, दूसरे में अक्सीजन के Y मोल हैं, और तीसरे में नाइट्रोजन के X मोलों तथा ऑक्सीजन के Y मोलों का मिश्रण है, सभी तीनों पात्रों को समान तğपमान पर रखा गया है. अब यदि प्रथम पात्र से जोड़ा गया मैनोमीटर पी एक दाब प्रदर्शित करता है तथा दूतिय पात्र से जोड़ा गया मैनोमीटर पी दो दाब प्रदर्शित करता है तो तीसरे पात्र में दाब पी एक जमा पी दो होगा जलवाश्प का दाब किसी विशिष्ट तापमान पर नियतांग होता है और ये उस तापमान पर जलिय तनाओ के रूप में जाना जाता है शुश्क गैस के दाब की करना फुल दाब से जलिय तनाओ को घटाते हुए की जा सकती है P शुष्क गैस पराबर P माइनस जलिये तनाव मोल अंश के रूप में आंशिक दाब मोल अंश घटक के मोलों की संख्या का मोलों की कुल संख्या से अनुपात होता है T तापमान पर V आयतन के एक पात्र में P A और P B क्रमिक आंशिक दाबों के साथ दो गैसों A और B के एक मिशरण पर विचार करें तब P A पराबर N A R T बटे V P B पराबर N B R T बटे V गैस A और B के आंशिक दाब को निम्ननुसार व्यक्ति किया जा सकता है P A बराबर X A गुणे P P B बराबर X B गुणे P जहां P पुल दाब X A और X A गैसों का अनुगतिक सिध्धान्द गैस के अनुगति सिध्धान्द के अभी ग्रिहित निम्न है सभी कैसे अत्यंते छोटे कड़ों की बड़ी संख्या से इंदिर मेथ होती है जो अनु कहलाते है ये अनुआ बड़े अंतरालों दोरा एक दूसरे से प्रिथक होते है इसलिए अड़ू द्वारा अधिक्रिहित किया गया वास्तवी कायतन गैस के कुलायतन की थुल्ला में नगर्णे होता है। ये अड़ू विरामा वस्था में नहीं होते बल्कि इनमें तीव्र अनियत यानी याद्रिचिक गती होती है। इनकी गती के दोरान ये एक दूसरे से तथा पात्र की दिवारों से संघट करते हैं यानी टकराते हैं। गैस का दाब पात्र की दिवारों के विरुथ गैस अनों की बंबारी के कारण होता है। अनों का परस पर तथा पात्र की दिवारों से संघट, पूर्ट्या प्रत्यास्त होता है। अर्थाद गतिज उर्जा का हिरास या प्राप्ती नहीं होती। हाला कि ऐसे संघट्टों के कारण उर्जा का पुनर वितरन हो सकता है। गैस के अड़ों के बीच कोई आकर्शी बल नहीं होता, वे एक दूसरे से पूर्टिया स्वतंत्र होते हैं किसी क्षण में विभिन अड़ों में विभिन वेक तथा इसलिए विभिन उड़ जाएं रहती हैं हालकि अड़ों की औसद गति जूर्जा परमताप के अनुक्रमानुपाती होती है वास्तविक गैसों का वैवहार आदर्श गैस वैवहार से विचलन हम वास्तविक गैस के आदर्श वैवहार से विचलन को संपीडियेता कारक Z द्वारा दिखा सकते हैं जिसे निम्न प्रकार व्यक्त किया जा सकता है Z पराबर PV बटे NRT आदर्श गैस की स्थिती में PV पराबर NRT अता Z पराबर 1 वास्तविक गैस की स्थिती में PV ZNRT के पराबर नहीं है अता Z1 के पराबर नहीं है अता वास्तविक गैस की स्थिती में Z कमान एक से कम या एक से अधिक हो सकता है जब Z एक से कम होता है तो इसका अर्थ धनात्मक विचलन से होता है इसका आशय है कि गैस आदर्श वैवहार की अपेक्षा से अधिक संपीट निये है जब Z एक से अधिक होता है तो इसका आशय धनात्मक विचलन से होता है इसका आशय है कि गैस आदर्श वैवहार की अपेक्षा से कम संपीट निये है आदर्श वैवहार से विचलन के कारक गैस के अणों गतिक सिध्धान्द की दो दोशपून कलपनाओं की कारण होता है जो निम्न है गैस के अणों का आयतन गैस द्वारा घेरे गए आयतन की तुलना में नकरने होता है गैस के अड़ों के बीच आकर्शन पल न करने होता है वांडर वाल्स का समीकरण सन 1873 में वांडर वाल्स ने गैस समीकरण को संशोधित करके इसे वास्तवी गैसों के लिए प्रयूज निये बनाया जो की P प्लस A N वर्ग बटे V वर्ग गुणे V माइनस NB बराबर NRT इस्थिरांग A और B वांडर वाल्स इस्थिरांग भी कहलाते हैं गैसों का द्रवी करण तापमान में कमी तथा दाप में बढ़ोतरी करते हुए गैस का द्रवी करण किया जा सकता है क्रांतिक ताप की अवधारणा 13.1 डिक्री सेल्सियस के निम्न तापमान पर गैस की अवस्था में रहती है निम्न दाप पर जिसे बिंदू A द्वारा दिखाया गया है दाप में बढ़ोतरी किये जाने पर गैस का आयतन वक्र A B पर घटता है बिंदू B पर द्रवी करण आरंब हो जाता है अताहरेखा B C के अनुदेश आयतन तेजी से गिरता है बिंदू C पर द्रवी करण पून हो जाता है अब दाप में और बढ़ोतरी करने से आयतन पर बहुत कम प्रभाव परता है क्यूंकि द्रव बहुत कम संपीट्टे होता है इसलिए एक ठाल वक्र C D प्राप्त किया जाता है अता भाग A B के अनुदेश कारपन डाय ओकसाइड केवल गैस की रूप में रहती है भाग C D के अनुदेश केवल द्रव अवस्था में रहती है तथा भाग B C के अनुदेश द्रव और वाश्प एक दूसरे के साथ सामय अवस्था में रहते है 21.5 degree Celsius पर समदाब EFGH 13.1 degree Celsius के समान रहता है सिवाए क्षेतिजिक भाग के जहां द्रवी करण कम होता है 31.1 degree Celsius के ऊपर समदाबी रेखाऊं में क्षेतिजिक भाग पूरतया अद्रिश्य हो जाता है ये दर्शाता है कि 31.1 डिक्रीज सेल्सियस के उपर गैस का द्रवी करण नहीं होता, चाहे कितना उच्च ताप लगाया गया हो. बिंदू X क्रांतिक बिंदू कहलाता है तथा बिंदू X के संगत ताप क्रांतिक ताप कहलाता है. गैस का क्रांतिक ताप उस ताप मान के रूप में परिभाशित किया जा सकता है, जिसके उपर इसे दाप का प्रेयुक करते हुए द्रवी करित नहीं किया जा सकता. क्रांतिक ताप पर गैस को द्रवी कृत करने के लिए आवशक दाप क्रांतिक दाप कहलाता है क्रांतिक ताप और क्रांतिक दाप पर गैस के एक मूल का आयतन क्रांतिक आयतन कहलाता है द्रव अवस्था द्रव अवस्था में अणु बहुत पास-पास होते हैं और उनमें अंत्रा अणुक बल अधिक प्रबल होते हैं द्रव ना तु कठोर होते हैं ना ही उनकी निश्चित आक्रिती होती है वाश्प दाप द्रवों की वाश्प में परसपर तथा पात्र की तिवारों से संघट्ट होते हैं और वो दाप लगाती है वाश्प द्वारा पात्र की तिवारों पर लगाया जाने वाला दाब वाश्प दाब कहलाता है वाश्पदाब तापमान के अनुक्रमानुपाती होता है ये द्रव की मात्रा से सौतंत्र होता है एक बंध पात्र में द्रव के साथ सामय अवस्था में होने पर वाश्पद्वारा लगाया जाने वाला ताब साम में वाश्पदाब कहलाता है जिस तापमान पर किसी द्रव का वाश्पदाब वाहे ताप के पराबर होता है, वो द्रव का कौथनांग कहलाता है प्रिष्ट तनाव द्रव के एक पुंज में अणूं सभी दिशाओं में निकट वर्ती अणूं से एक समान आकर्शन बल का अनभव करता है इसलिए ऐसे अणूं पर कारे करने वाले आकर्शन का नेट बल प्रायाशूने हो जाता है हालाकि द्रव के प्रिष्ट पर उपस्तिती अणूं के उपर कोई अणूं नहीं होते जो उसे आकर्शित कर सकें ये द्रव के प्रिष्ट पर आकर्षण का असंतुलन निर्मित कर देता है। परिणाम सरूप प्रिष्ट पर के अणूं द्रव के अंदर की ओर आकर्षण बल का अनुभव करते हैं। किसी समतर प्रिष्ट पर प्रिष्ट के समनांतर तथा प्रिष्ट पर कहीं भी खीची गई एक रेखा की एक आंक लंबाई पर लगने वाले लंबवद बल को प्रिष्ट तनाव कहते हैं। इसे गामा द्वारा प्रदर्शित किया जाता है और इसका मातरक डाइन प्रती सापेक्ष कुछ उर्जा आपूर्टी की जाती है। इसी द्रफ की सतह में एक आंक वृद्धी के लिए आवशक ये उर्जा प्रिष्ठिय उर्जा कहलाती है। अतहा प्रिष्ठिय उर्जा वो आवशक उर्जा या कारे होता है जो द्रफ का एक आंक प्रिष्ठिय उर्जा बढ़ानी के लिए अवशक होता है। इसे जे पर M वर्ग या न्यूटन प्रति मीटर में व्यक्त किया जाता है। शयानता का अर्थ प्रवा के प्रती प्रतिरोज से है। ये एक सुस्थापित तथ है कि कुछ द्रव जैसे की शहद, गेस्टर ओयल, ग्लिसरीन इत्यादी धीमी गती से प्रवाहित होते हैं। जब की कुछ अन्य द्रव जैसे की पानी, एथनॉल इत्यादी तेजी से प्रवाहित होते हैं। इसकार्थ है कि प्रतिक द्रव में प्रवा के प्रती कुछ आंतरिक प्रतिरोज रहता है। जो शयान या विसक्सिता कहा जाता है। यानि F निम्न रूप में व्यक्त है। F पराबर Eta A निउपटे X जहां Eta श्यानता गुणांक है। अब यदि A बराबर एक वर्क सेंटिमीटर निउपराबर एक सेंटिमीटर प्रति सेकेंड तथा X बराबर एक सेंटिमीटर तो F पराबर Eta। अता श्यानता गुणांक को उस घर्शन बल के रूप में परिभाशित किया जा सकता है। जो एक सेंटिमीटर की दूरी और एक वर्क सेंटिमीटर शेत्रफल वाली दो समनांतर परतों के बीच एक सेंटिमीटर प्रति सेकेंड का वेग अंतर बनाये रखने के लिए आवशक होता है। शेहनदा का SI मातरक न्यूटन सेकेंड प्रति मीटर वर्क सेकेंड या एक पॉईस होता है। क्या आप जानते हैं। ग्रेफाइट अतितीवर प्रयोग में द्रव्य की विभिन आवस्थाओं में प्रभेश करता है। पहली बार वज्ञानिकों ने एक एक्स किरण विक्रित मिनरल को द्रवी की दो विभिन आवस्थाओं में लगभग 40-55 सेकेंड में जाते देखा। नई द्रवे संशिलेशन प्रद्योगी की अल्ट्रा फास्ट इमेजिंग तथा उच्च उर्जा घनत्व विज्ञान के विकास में ठोसे द्रव तथा प्लाज्मा अवस्थाओं के अतितीवर चरण पार गमन महतपून हैं। सारांश आईए हमने जो कुस्ती का है उसे संक्षेप में दोहराएं। अणवों के बीच आकर्शन की वेबल जो अणवों को एक साथ रखते हैं वे अंतरा अणवबल कहलाते हैं। हाइडोजन आबंध को ऐसे स्थिर वेद्यूत आकर्शन बल के रूप में परिभाशित किया जाता है जो एक अणवों के सहसेयोजी रूप से आबंधित हाइडोजन परमाणों तथा अन्य अणवों के रिण विद्यूती परमाणों के बीच उपस्तित रहता है। वह उड़जा जो अणवों को परस पर दूर करती है उश में उड़जा कहलाती है। तापमान के अनुक्रम अनुपाती होता है वी बटे टी बराबर के एक नियतांक। गेल लुसेक का नियम बताता है कि इस्थिर आयतन पर किसी निश्चित मात्रा वाली गैस कदाब केलविन तापमान के अनुक्रम अनुपाती होता है। P बटे T बराबर K2 नियतांक आवो कादरों के नियम के नुसार तापमान तथा दाप की समान दशाओं में, समान आयतन वाली गैसों में, समान संख्या में अडूं होते हैं. V बटे N बराबर K3 नियतांक, जहाँ N गैस के अडूं की संख्या है. आदर्श कैस समीकरण निम्न रूप में व्यक्त किया जाता है PV पराबर NRT जहां R सार्वत्रिक कैस नियतांक है डाल्टन का आंशिक दाप का नियम कहता है कि नियतांक तापमान पर एक निश्चित आयतन में सीमित दो या अधिक अन्योन निक्रिया से विहीन कैसों के अकेले लगाय जाने वाले दाबों के योग के बराबर होता है तापमान में कमी तथा दाप में बढ़ोत्री करते हुए गैस का द्रवी करण किया जा सकता है वाश्प द्वारा पातर की दिवारों पर लगाया जाने वाला दाप वाश्प दाप कहलाता है किसी सम्तल प्रिष्ट पर प्रिष्ट के समानांतर तथा प्रिष्ट पर कहीं भी खींची गई एक रेखा की एक आंक लंबाई पर लगने वाले लंबवत बल को प्रिष्ट तनाव कहते हैं इसे गामा दौरा प्रदर्शित किया जाता है और इसका मातरक डाइन प्रति सेंटिमीटर या न्यूटन प्रतिमीटर होता है